हलो गुड मॉर्निक सरा हमने लिनेर एलजेब्रा स्टार्ट किये गेट के एक्जाम का यह सभी कोशन गेट के प्रीवियस एक्जाम के है गेट ठीक है तो हम आलमोस सभी ब्रांच के गेट के आई वे कोशन को कवर कर रहे हैं हम पहला यूनिट जो देख रहे हैं लीनेर एलजेब्रा जिसके अंदर में मैट्रिक्स रहता है हमने कुछ दो तिन वीडियो लिए है यहां मैं इसरी आपको एक ट्रिक्स बताऊंगा वही आपको यहा देखते हैं कोशन क्या है और इसकी ट्रिक्स क्या है वह आपको देखना है तो यह एक मैट्रिक्स दिया हुआ है और जिसका आइगन वेक्टर आपको पूछा है तो आपने पढ़ा क्या था एक्चोली कि आइगन वेक्टर और आइगन वेल्यूज ठीक है आइगन वेल्यू के कर्स्पॉंड में एक वेक्टर होता है non zero यहां पर आइगान वेलू के सी कोई बात की है नहीं रहा है यहां पर आइगन वेलू जब कि जब तक आइगन वेलू नहीं मिलता तब तक आप उसका कर्सपॉंडिंग आइगन वेक्टर नहीं निकाल सकते और यहां पर without giving any information about eigenvalues, सीधा उसने direct पुछिया eigenvector, ठीक है, तो यहां हमें eigenvalues निकाननी की जरुवत नहीं है, नहीं तो eigenvalues निकाननी के लिए आपको पता है, यह 2 by 2 का matrix होता है, इसका एक characteristics equation होता है, यह 2 by 2 का है, तो आपको एक quadratic equation में मिलेगा, in terms of lambda, जिसको हम eigenvalues के लिए indicate करते है, quadratic equation उसको solve करो, तो आपको quadratic equation की 2 values मिलेगी, जिसको हम बोलते है eigenvalues, तो इसके लिए काफी कुछ समय लगता है, तो देखें, यहां पर यह definition और property के base पर कैसी हम find out कर सकते हैं, तो solution मैं कुछ discuss करूँगा यहां पर, कि eigenvalues और eigenvector के बारे में, भई, आइगन values और eigenvector और वो matrix का होता है, वो कैसा relate करता है eigenvalues, तो देखिए, मैं यहां पर थोड़ा short में लिखता हूँ, यह आपका matrix है, any matrix, यह capital X जो हैं उसको vector बोलते, आइगन वेक्टर corresponding to eigenvalues lambda and again capital X, यह जो equation है, यह बहुत ही important है, यह दिखने में तो आपको बहुत छोटा दिखता है, पर इसी base पर हम कई question solve कर सकते हैं, तो यहां पर देखिए, यहां जो X है, इसको बोलते आइगन वेक्टर और यह जो lambda है, जो कि scalar होता है, constant होता है, उसको बोलते हैं आइगन वेक्टर तो किसी ने बोला कि AX equal to lambda X पर कुछ comments करो, तो आप comments कर सकते हैं, कि lambda be the eigenvalues of matrix A, and capital X be the corresponding eigenvector of eigenvalues lambda, ठीक है, तो ओके, अब यहां पर देखो, A आपको दिया हुआ है, A आपको दिया है, lambda दिया नहीं है, सिधा पुछ रहा है कि इस matrix का eigenvector क्या होगा, तो इस definition को आप follow करो, और एक चीज़ क्लियर करना चाहता हूं, यह जो vector है X, यहां पर देखो same same X है, इसका मतलब this is the unique eigenvector of this eigenvalues lambda, unique same, यह same रहेंगे, यहां जो रहेगा vector वो यहां पर रहेगा, lambda कुछ भी हो सकता है, क्योंकि वो constant है, scalar है, तो चलो हम चेक करते हैं, यहां पर क्या करने का आपको option पर से जाना है, तो जल्दी solve होगा, याद रोको बहुत सारे question option से जाएंगे, तो जल्दी होगा, अगर तुम theoretically जाओंगे, तो उसके लिए तुमको पहले निकालना पड़ेंगा eigenvalues, उसके बाद उसके corresponding में eigenvector तब जाकर क्या आप direct, उस समय आप direct answer पर पहुच जाओंगे, मगर it will take more time, हम थोड़ा सा short में देखते हैं, कि मैं आभी A मेरे पास दिया हुआ है, तो मैं लेता हूँ, मैं इसको थोड़ा follow करनी कुशिश कर रहा हूँ, A है आपका minus 4, 2, minus 4, 2, और 4, 3, ठीक है, मैं पहला option चेक करता हूँ, A, तो यह capital X है, उसने क्या पहला, आइगन वेक्टर, इसका मतलब भी, और वेक्टर कैसे लिखते हैं, column matrix, याद रहो, vector, column matrix, तो मैं यह 3, 2, रखके देख रहा हूँ, 3, 2, मतलब मैं यह पार्ट ले लिया हूँ, बस यह पार्ट आना चाहिए आपका, यह पार्ट, यह अगर equal to, यह तुमने इस form में express कर दिये इसको, तो समझ लेना कि आपको vector भी मिल जाएगा, और आपको eigen values भी मिल जाएगी, ठीक है, जबकि यहाँ पर eigen values भी पूछ सकता है, दोनों एक साथ पूछ सकता है, तो given matrix, the eigen values and eigen vector is, यहाँ एक eigen values का option रहेगा, और eigen vector सब में, ठीक है, तो यह इस type से question बनते है, चलो, तो अब इसको solve करते हैं, तो matrix का multiplication कैसा होता है, वो देखो, यह है आपका 2 by 2 का matrix, और यह 2 rows और 1 column, 2 by 1, तो matrix का multiplication कब हो सकता है, यह दोनों सेम चाहिए, अगर यह दोनों से में, तो आपका matrix का multiplication possible है, otherwise not possible, तो after multiplying these two matrix, you will get another matrix whose order is 1, sorry, 2 by 1, 2 by 1 मतलब column, यह, 2 by 1, तो यह मिलेगा आपको 2 by 1, ऐसा calculation आपको करके रखना है, अब यहाँ element entry करना है, और यहाँ entry करना है, दो entry है, याद रोको, कोई भी matrix का multiplication करने के बाद, कौन सा matrix अपने को मिलेगा, उसका order क्या होगा, यह जानना बहुत ज़्यादर होनी है, यह तो आप element की position कैसी भी डाल दोंगे, अब देखते हैं, इसको matrix का multiplication कैसी करते, first row और यह column, ठीक है, तो first row का elements का multiplication और उसका addition, ठीक है, आरा समझ में, तो minus 4 into 3, minus 4 into 3, minus 12, और यह plus 4, मतलब कैसी निकालते, कैसी करत matrix का multiplication, first row into this column मतलब, इस element into this element, मतलब इन दो element का product, plus, बीच में का लगाना, plus, इन दो element का product, ठीक है, चलो, clear हो गया, तो यह हो गया, तो यह हो गया, minus 12, minus 12, plus 4, that is minus 8, यह हो जाएंगा, minus 8, फिर, वैसा second row, 12, यह 12 plus 6, ठीक है, तो 12 plus 6, तो 12 plus 6, 18, अब देखते हैं कि यह इस form में आ रहा है क्या, अब यहां से देखो, आप common क्या निकाल सकते हो, यहां से greatest common diviser क्या है, 2, तो आप चाहे तो minus 2 भी निकाल सकते हो, प्लस 2 भी निकाल सकते हो, no problem, तो यहां पर, आपका minus 2 निकाल, तो यहां क्या बचेगा, 4, और यहां से minus 2 निकाला, तो यहां बचेगा आपका minus 9, तो देखिए, मैंने यह left hand side लिया हूँ, ए दिया हुआ था, मैंने यह option choose किया, तो यह इसको इस form में लिखना आउशक है, मतलब इस matrix के बाहर कोई तो भी element चाहिए, जिसको में बोलते है, eigen values lambda, तो आपने minus 2 निकाला, ठीक है, तो minus 2 निकाल तो यह क्या होगे आपका, देखो, अब यह क्या आपका, ए था, यह vector आपका x था, equal to sin है, और यह आपका lambda था, और यह वापस x था, ठीक है, मगर यह देखो, यहां x same same आ रहा है क्या है, यहां same आ रहा है क्या है, नहीं आ रहा है ना, क्योंकि यहां मैंने क्या लिय 3 2 और हमारे को क्या मिल रहा है 4 minus 9 it is it is not possible it avoid the definition of eigenvalues and corresponding eigenvector इसका मतलब यह option आपका गलत है ठीक है तो ज्यांदा वाक्त नहीं लगता आपको a x लेना है और उसको express करना है lambda into x lambda कुछ भी हो सकता है चाहे तो यहां आप plus plus 2 भी निकाल सकते हो क्योंकि lambda is the scalar quantity it is constant and which is called eigenvalues तो यह option आपका गलत हो गया क्योंकि आपने जो 3 2 लिया था वह 3 2 यहां आना चाहिए जैसा कि x x same यहां जो भी x रहेगा vector वह यहां पर चाहिए lambda कुछ भी हो सकता है ठीक है समझ में आ गया है ओके अब यह b option को वैसा आपको चेक करना है मैं देवको c option को चेक कर रहा हूँ ठीक है तो option c फिर से लेंगे ax ठीक है ax ए कितना है आपका माइनस 4 2 4 3 अब मैंने x लिया 2 minus 1 अब चेक करते हैं इसको solve करते हैं ठीक है तो matrix का multiplication ठीक है तो this into this जैसा यहां पर किये वैसा यहां करेंगे this into this तो minus 8 minus 8 minus 2 minus 10 यह गलत निमा चीट यह हो गया minus 10 फिर this into this 12 12 यह कितना हो गया sorry 8 8 minus 3 5 ठीक है चलो निकालते हैं इसमें से common देखो क्या निकालना है मैं निकाल सकता हूं common यहां से 5 ठीक है यह minus 5 minus 5 निकाल दिया common तो यहां पर कितना बचा 2 और यहां से minus 5 निकाला यहां तो plus है तो यह क्यों जाएंगा minus 1 ठीक है देखिए जो मैंने लिया था वह यहां पर AX equal to lambda X. तो lambda कितना है आपका? minus 5. ठीक है? और यह आपका X है. मैंने कहा था आपको यह definition फालो होना ची. AX equal to lambda. यहाँ पर क्या होता है? आपको जो आइगन वेल्यूज नहीं पूचा है, वो भी मिल जाता है. minus 5. ठीक है? जो कि आइगन वेल्यूज यहाँ नहीं पूचा. उसने सिधा क्या पूचा? आइगन वेक्टर. अगर आइगन वेल्यूज भी अगर यहाँ पूचता आइगन वेक्टर के साथ-साथ, तो आपको तो भी आंसर मिलते हैं. तो minus 5 is आइगन वेल्यूज लिए वेक्टर पूचा. तो यहाँ पर इस मेतर से आपको आइगन वेल्यूज और वेक्टर दोनों मिल जाते हैं. तो देखो यहाँ पर साथिस्पाइड हो गया AX इक्वल टू लैंब्डा एक्स. AX इक्वल टू लैंब्डा एक्स. That means, this vector satisfied this definition. That means, this is the correct answer. बाकी सब गलत हैं. Next question पर आजाओ. इस समय में आगा आपको यह trick से. First calculation कर सकते हैं. दूसरा. देखो, the eigenvalues and corresponding यहां. यहाँ पर आइगन वेल्यूज और आइगन वेक्टर of a 2 by 2 matrix are given by. आपको eigenvalues देके रखा है और उनके corresponding vector भी देके रखा है अब मुझे बताओ, सब कुछ तो यहाँ पर दे दिया अब यह याद रखो, यह बार-बार में लिखूंगा x equal to lambda x तो यहाँ पर उसने आपको क्या-क्या दिया है eigenvalues भी दिया है और vector भी दिया है तो नेचरिल बता वो पूछेंगा क्या वो matrix कौन सा है तो उसने पूछा कि वो matrix कौन सा है जिनकी eigenvalues 8 है और corresponding vector 1-1 है जिसकी eigenvalue 4 है और उसका corresponding vector 1-1 है क्योंकि हर matrix में उसकी eigenvalues होती है और corresponding eigenvector होता है तो यह बहुत important है तो देखते हैं यहाँ पर अब यह matrix होगा कि यह होगा कि यह होगा कि यह होगा हमको matrix बताना है जिनकी eigenvalues 8 और 4 है और जिनके eigenvector 1-1 है और आपको यूज करना है केवल यह मैं बार बार बतार आपको AX equal to lambda इतिमार्ट में डाल दो यह क्या है तो देखते हैं solution तो आपको मैं यहाँ पर कुछ property लिख देता हूँ यहाँ पर इतने हिसमें आप समझ जाएंगे अब eigenvalues को मैं indicate किसे करते है lambda 1 से तो मैं तो अचा property लिखता हूँ कि if lambda 1, lambda 2 are two eigenvalue are two eigenvalue of matrix A ठीक है? A यहाँ पर eigenvalues बहुत important होती है matrix के अंदर में और यह compulsory question आता है यह eigenvalues और eigenvector पर तो हमारे परस में properties क्या है देखो अब यह 2 by 2 का 2 by 2 है क्योंकि lambda के value दो ही है न इसका मतलब यह matrix 2 by 2 गाच होगा तो सारे option में देखो 2 by 2 है ठीक है? तो अब property क्या है? कि यह जो lambda जो eigenvalues है lambda 1 और lambda 2 उसका जो addition होता है कोई भी matrix में वो किसके बराबर होता है? sum of diagonal element sum of diagonal element याद रखो कोई भी matrix दूसरी property यह है कि उसी किसी भी matrix का determinant तो determinant of A अगर आपको किसी matrix की अगर eigenvalues पता है न दोनो की दोनो तो आप उसका determinant भी निकाल सकते हो कैसी? product of eigenvalues lambda 1 into lambda 2 ठीक है? तो यह सब even only process है यहाँ पर अगर eigenvalues तुमको यह दी पता है तो आप उसका determinant भी direct निकाल सकते हो और वो property क्या है? product of eigenvalues अगर यह 3 by 3 का matrix होता lambda 1, lambda 2, lambda 3 are the 3 eigenvalues तब हम लिखते हैं lambda 1 plus lambda 2 plus lambda 3 again sum of diagonal elements और यहाँ लिखे रहते हैं determinant of A any matrix is equal to product of eigenvalues lambda 1, lambda 2 and lambda 3 मगर यहाँ 2 by 2 का है तो बस देखते हैं यह हमारे कितना useful है तो देखते हैं यहाँ पर solution तो पहले तो हम lambda 1 plus lambda 2 देखेंगे और आपको lambda 1, lambda 2 देखे रखा है क्या देखे रखा है? lambda 1, 8 और lambda 2, 4 कित्ता हो गया यह? 12 हो गया ठीक है? 12 हो गया अब देखिए यहाँ पर कौन से matrix में diagonal का sum भी 12 आ रहा है देखेंगे लिजिए आप lambda 1 plus lambda 2 अरे भी lambda 1, lambda 2 दिया हुआ है न तो यह property का use करूना आप lambda 1 plus lambda 2 sum of diagonal element अब वो ही matrix होगा जिसका diagonal element का sum यह lambda 1 plus lambda 2 के बरो-बर होगा तो यह देखो 6 plus 6 कितना हो गया? 12 यहाँ कितना हो रहा है? यहाँ कितना हो रहा है 4 यहाँ कितना हो रहा है 8 मतलब first option is correct यह जो देखे रखा है आपको वो confuse करने के लिए दिया है आपको कि यह क्या है vector इसका कोई use नहीं है देखो इसका कोई भी use नहीं है तो ज़्यादा यहाँ सोचना नहीं है आपको point पर आना है कि दिया क्या है और उसने पूछा क्या है यहाँ पर eigen vector का कुछ भी use नहीं है मगर उसने आपको confused का निकली दिया कि आप कुछ अलग में मेथड़ करो इनका use करती है no, no problem तो यहाँ पर सबसे simple tricks है कि दो eigen values का sum जो कि values दीवी है वो होता है sum of diagonal element वो matrix होगा यहाँ पर जिसका diagonal element का sum 12 होता हो ठीक है? चलो कभी-कभी यह और difficult कर सकता है कैसी? दो matrix में 6-6 दे देगा फिर बोलेगो तुम पहला है कि दूसरा है दिक्कत आ जाएंगी उस समय हम क्या करेंगे? इसको check करेंगे कि determinant जो है उसका उस समय क्या करेंगे? determinant भी निकालके देखेंगे कि determinant इतना आता है कि इतना determinant इसका होगा ठीक है? तो वो उस टैप का भी वो पूछ सकता है तो यह भी होगा अब देखिए तीसरा question ज्यादा मैंने space नहीं राखा है क्योंकि यह जल्दी solve हो जाता है अब तीसरे में देखते क्या idea है for the matrix the eigenvalues corresponding to the eigenvector यहाँ पर देखो उसने eigenvector देखा फिर मैं लिखता हूँ ax equal to lambda बार-बार लिखूंगा हम है जब भी eigenvalues और eigenvector की बात आती है तो आपको यह equation याद रखना ax equal to lambda x ठीक है आपने यह detail पढ़ा है आपके curricular में था पूरा detail पढ़ा है तो यहाँ पर उसने किया क्या है यहाँ पर उसने eigenvector देखे रखा है देखे रखा है eigenvector और आपको matrix भी देखे रखा है तो पूछेगा क्या भई eigenvalues पूछेगा देखो eigenvalues corresponding to the eigenvector याद रखो अगर eigenvector है तो उसका कोई तो भी eigenvalues है यदि कोई eigenvalues है तो उसका corresponding eigenvector exist होता ही है ठीक है तो यहाँ देखते है क्या है इसकी trick और मैं अभी फिर से कहूँगा कि मैं x इस्तमाल करने वाला हूँ तो आपको वेक्टर क्या देखर रखा उसने 101 101 कुछ बढ़ा ले लिया आप सोचो थोड़ा सा कि elements देखो elements इतने स्माल है और क्या इसका वेक्टर 101 101 पॉसीबल है पर वो कैसा तुमारा calculation में समय कैसा होना चाहता है वो उन्होंने दिया 101 101 पर हम जानते हैं इसको हम थोड़ा छोटा भी कर सकते यह facility होती है आइगन वेक्टर में देखो यह दोनों ही 101 है 101 है तो मैं क्या करूँगा दोनों को 101 से divide कर दूँगा तो यह बन जाएगा 11 वैसे भी यह सेम है और वैसे भी यह सेम है no problem तो 11 करो ना तो सोचो ना यह matrix के element जो है इतने छोटे है और क्या उसका आइगन वेक्टर में इतने बड़े element आएंगे तो आपका time देना चाहता है तो यह पन क्या करेंगे 11 हाँ यह यहाँ 2 रहता 101 और 102 तब हम नहीं कर सकते तब हम इसको छोटा नहीं कर सकते तो जब भी सेम सेम है तो आप इसको 11 लिख सकते चाहे वो 1000 1000 भी रहेगा ना तब भी आप 11 लिखो तो यह possible है वेक्टर में क्योंकि वेक्टर की क्या है एक dimension होती है और एक direction होती है तो अब हम क्या इसका यूज करते हुए लैमडा निकाल सकते बिल्कुल निकाल सकते है देखो पहला question पहला question देखो जबकि लैमडा नहीं पूछा था क्या पूछा था आइगन वेक्टर ही पूछा था मगर हमको 7-7 आइगन values भी मिल रही है minus 5 बिल्कुल मिलेगा ठीक है तो यहाँ पर same tricks यहाँ इस्तमाल होगी same tricks ठीक है चलो देखते हैं AX AX पहले AX लिख लेंगे A कितना है आपका 4, 2, 2, 4 और X आपने छोटा क्या कर दिया 1, 1 छोटा कर दिया इसको यह मतलो उफाल तो calculation बड़ा हो जाएगा अब इसको solve करके यह इस form में आना चीए lambda X तो आपको lambda मिल जाएगा जो आइगन values है और आपको आइगन vector भी मिल जाएगा जो आपने लिया हुआ है वोच आने वाला यहाँ पर ठीक है same same आएगा तब अच्छ हम उसको आइगन values बोलेंगे वरना lambda को हम आइगन values नहीं बोलेंगे यहाँ एक अलग vector यहाँ अलग vector ऐसा नहीं होना चीए ठीक है क्योंकि हर एक आइगन values का एक unique आइगन vector होता है ठीक है दूसरे भी हो सकते हैं ऐसा नहीं है यूनिक आइगन values के दो different आइगन vector भी हो सकते हैं जो हम आगे में cover करने वाले चलो इसको solve करो तो यहाँ पर भी आपको पता है column matrix form होता है तो this into this करो फटा फटा फट तो 4 plus 2 6 पर यहाँ पर करो this into this 2 plus 4 again 6 बस यहाँ से आप common निकालना है क्योंकि अपने को किस form में लाना है lambda into x lambda का है scalar और x का है vector तो यह बच्चा 1 1 देखो आगया हम है इसी पे यह क्या आपका था a यह अपने x लिया था तो यह क्या हो गया lambda और यह वापस x आगया आगया a x equal to a x equal to lambda that means 6 वीदा आइगन तो option c is correct तो यह सेम सेम आ रहा है मतलब यह difference satisfied कर रहा है x equal to lambda that means this lambda वीदा always eigenvalues if same vector is there x तो यह इस step से हो गया तो इसको आप उतार लेंगे इसको आपको समझना है that is tricks ज्यादा लिखना नहीं है यह मैं तुमको लिख कर के दिया हूँ इसलिए समय लग रहा देखो कित्त समय हमें लग रहा एक सेकन दो सेकन का काम है चलो अब हम देखते हैं कि दूसरा कि नहीं बाटी के मैंने question लिख के राखा हूं ओके तो next question पर आ जाते हैं बड़ा इंट्रेस्टिंग है अब देखें यहां पर बोलेंगे कि problem कुछ बड़ा दिख रहा है यहां पर मगर आप यह बड़ा problem है करके लिखने पढ़ने में सामय जाता करके आप छोड़ देते हो चोड़ना नहीं है पढ़ना एक बार तुमने इसको पढ़ लिए न तो समझ देना answer मिल गया पस आपको पढ़ने की देरी है तो all the four entries of two by two matrix यह entry unknown है P11, P12, P21, P22 आपको पता है यह 11 क्या है यह 1 मतलब पहला row और यह 1 मतलब पहला column मतलब यह element पहले row में और पहले column में यह element पहले row में और दूसरे column में यह दूसरे row में है और पहले column में और यह दूसरे row में और दूसरे column में और तो सभी जो elements है वो बोलता है क्या non-zero यह तो उतना keyword नहीं आपको keyword पर भी underline करना है keyword है and one of its eigenvalues is zero यह important है तो कोई भी matrix है उसकी तो eigenvalues तो होगी ना 2 by 2 का है तो कित्ती eigenvalues होगी 2 और उनके corresponding vector भी होते तो उसमें से एक eigenvalue बोलता है जीरो है तो which of the following statement is true यह कुछ दिया है तुमको ऐसा लग रहा है क्या है पर आपको सोचना है कि यह minus बीच में कहां आता है तुमको तो पता है यह minus बीच में कहां आता है determinant solve करते समय बीच में क्या लिखते है माइन तो इसका हम तो यह determinant का कुछ तो भी यूज है तो देखते हैं यहां पर solution मैंने आपको कहा था इसके पहले कि determinant of any matrix P हम क्या लिख सकते product of eigenvalues याद रखो जो मैंने आज तीन definition लिखे दिया है स्टार्टिंग के problem में वहीं इस्तमाल होंगी पूरे 6 के 6 problem में उसमें से एक eigenvalues क्या देके रखा है जीरो तो यह हो गई जीरो तो यह पूरा डिटेल पढ़ने जा रहे हैं हम पूरे problem अगर लेते एक्जाम के आई है तो यह सारी चीजे clear होने वाली आगे ठीक है तो तो अगर कोई eigenvalues अगर 0 है एक तो भी तो समझ देना उस matrix का determinant 0 अब मुझे बताओ इसका determinant 0 है तो determinant P क्या है यहाँ पर 0 और आपका P क्या है P11 P12 P21 P21 P22 equal to क्या जाएगा 0 which implies करो क्रास मुल्टिक्राइब जैसा determinant solve कर सकते P11 P22 इस इंटो इस माइनस इस इंटो इस तो P21 P12 equal to 0 तो कोंशे option में C कोंशे option में C तो option C is correct बाकि यह plus तो रहता है नहीं रहता है plus अगर यह minus होता तो अगर यह तो unknown है नॉन जीरो है तो बाकि option गलोट जाएंगे तो देखो कित्ता समय लग रहा है बहुत fast answer मिल रहा है तो यहाद रखो कि if any eigenvalues lambda 1 बोलो यह lambda 2 बोलो कोई भी अगर 0 है तो उसका determinant 0 होता है तो इसका बेटर में 0 तो जाए रहे चांसर मिल रहा है चलो next देखेंगे गांग आइगां वेल्यूजर आइगां वेक्टर पर compulsory question आना ही है अब यहां देखो दो आइगां वेल्यूज आप दॉड़ियमेट्रिक से 3x3 अब तुम सोचोंगे 3x3 का तो जानते हैं इसके पहले characteristic equation निकलता है थेरी नहीं पढ़ना यहां पर थेरी पढ़ेंगे तो आप फेल हो जाओगा यहां पर थेरी आपको पहले पढ़कर रखना यहां सिर्फ ट्रिक्स इस्तमाल करना अगर आपने बहुत ज़्यादा लिखनी की कोशिस की तो 100% आप फे 3 प्लस 5 जे माइनस 6 माइनस जे तो को एक दो तीन एक दो तीन है तो कुण सी आइगन वेल्यूज है पता करना है कुछ नहीं आपको प्रापरटी के तुरू जाना है यहां पर अगर linear algebra पढ़ना है तो प्रापरटी याद रोख तो मैंने बोला कि तीन आइगन वेल्यूज ह किसके बाएर होता है यहां पर दिया है आगन वेल्यूस का सम अगर टू बाई टू हो का है तो लांबडा 1 प्लस लांबडा 2 प्लस लांबडा 3 और वह क्या होती है सम आप डागणल एलिमेंट हो क्या है वह माइनस 1 माइनस 1 प्लस 3 जाट इस 1 तो बताओ अब यह तीन आइगा विलिश तुमको देखे रखा है इसमें से तीनों का सम देखो किसका वन आता है वह आंसर हो जाएगा तो देखो इसका सम देखते हैं वन आता है क्या तो देखो माइनस 3J प्लस 3J थे-Cancel-1-1-2-1-2-1-1-2-1-3-1 तो आंसर-d is correct यह प्रापर्टी के थू आपको जाना है जादा कुछ साल नहीं करना है तो यह तीन वेल्यू है आइगन वेल्यू जहें लैमड़ावन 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 तू लैमड़ावन तीन आइगन वेल्यू जेस तो ठीक है अगर आता है तो वह उसकी आइगन वेल्यू जो जाएंगी तो माइनस 3J प्लस 3J कैंसल माइनस 1 माइनस 2 प्लस 3 1 अब लास्ट कोश्चन तूदे लाग्स कोश्चन फिर से और आइगन वेक्टर पर और भी डिफिकल प्रॉब्लम आगे में है बसा आपको यह आईडिया आना चीए आज की डेफिनेशन आपको यह याल रखना है तो दा आइगन वेक्टर आ आइगन वेक्टर देखे रखा है फिर से बात हुई आती है एक सिकुल टू लामडा एक तो मैं आज एक ही चीज़ पर कोश्चन को कहुल कर रहा हूँ आइगन वेक्टर की बाद जब भी आती है यह आपको याद रखना है और उसने आइगन वेक्टर देखे रखा है दो औ इसमें और भी क्या रख दिया उसने अन्नोन रख दिया अन्नोन आपको नोन करना इसको मालूम करना तो यह तो एप्लस बी का एडिशन आप बता पाएंगे तो देखते हैं सलूशान फटाफट एक्स इकल टू लामडा एक्स ठीक है अब चलो पहले लिखो एक्स ठीक है अ इस इसकी है अब सवाल यह है कि फार्बूल हम बार बार लिख रहा है यहां जैओ यहां यह लामडा का पता करना बहुत अंशुक है तो याद रहों यहां पर देखो आगन गेंधियast क्या होते है है आप देखो, कैसे निकालते है आइगन विलिज, आइगन विलिज के लिए मैं फिर से आपको बता हुआ, कराक्रास्टिक एक्वेशन लगता है, कोड़री एक्वेशन मिलेगा, उसको सॉल करना है, नहीं करना है, इतना सब कुछ, यह डाइगनल देखो, आप डाइगनल, डाइगन आइगन विलिज, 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 आइगन विल गया और वेक्टर भी आपके पास में है और मैट्रिक्स भी है तो यकीनन एक्स का जो वेक्टर का जो ए भी है वो हमें आप मालूम हो जाएगा तो चलो आपका ग्हां क्या है फिर इकल टू क्या लिखते है lamda lamda कितना है एक 1 है ना into x वो आपने क्या लिया फिर से 1 A, ठीक है न, A X equal to lambda X का definition formula इस्तमाल कर रहा हूं मैं, चल अब इसको solve करो, solve करो, तो this into this, ठीक है न, ये भी क्या हो जाएगा, ये column matrix हो जाएगा, ये भी, column, आपको पता है column, तो this into this, तो 1 into 1, 1, plus 2 A, ये A के लिमें, तो this into this, 0 plus 2 A, equal to A, 1 को अंदर लेके गे तो भी क्या हो जा तो this equal to this हो जाएगा, तो 1 plus 2 A, equal to 1, तो ये 1, 1 cancel हो गया, तो A equal to क्या मिल गया, 0, ये क्या हो जाएगा, 2 A है न, तुम दूसरा भी ले सकते हो, और, इसको multiply कर लेनेगा, तुम दूसरा भी सकते हो, 2 A equal to A, 2 A equal to A, मतलब 2 A minus A equal to 0, इसका मतलब A equal to 0, कहीं पर भी मिल लेगा, same मिलेगा, तो ये दो को यहाँ पर A equal to lambda X का पता कर रहे है, तो दूसरा ले लो, तो A के विली मिल गई, फिर से लेंगे A equal to lambda X, भाई, lambda भी अलग है न, 2 है, और इसका दूदो, दूसरा आगन वेक्टर 1, 2 है, तो फिर से लो, 1, 2, 0, 2, ये क्या है, A, आप दूसरा वेक्टर ले लो, 1B equal to lambda X, lambda कितना है, 2, X आपको सेम लेना है, इसको साल करो, धीस इंटो धीस, तो धीस इंटो धीस क्या होगा, 1 plus 2B, और धीस इंटो धीस, ये 0, 2B, वेक्टर हो गई है, और ये हाँ पर 2 को अंदर लेके जाओ, तो 2, 2B, अब कम्पेर करो, तो therefore, 1 plus 2B equal to 2, तो 2B equal to कितना हो जाएंगा, 1, तो B equal to हो जाएंगा, 1 by 2, 1 by 2, आप सोचेंगे, सर, ये ये नहीं ले सकते क्या, धीस इकल तो धीस, लेंगे न, क्या होने हो ला है, यहां पर, 2B equal to 2B, मतलब क्या होगा, 2B equal to 2B, मतलब, यहां मतलब, B की वेल्यू कुछ भी हो सकती है, सेम करना है, 1B हो सकती है, तो 2 equal to 2, it is possible, B के अगर मैं 2 लेता, तो 4 equal to 4, करेक्ट है, मतलब, it has infinite values of B, मगर अपने को यहां infinite थोड़ीक न दिया है, कोई एक particular value देके रखा है न, fix, तो अपने को वो लेना है, जो अपने को value दे रहा है, एक constant fixed value दे रहा है, वही लेंगे, हां, यहां पर द बहुत सारी value जाएंगे यहां पर B की, भै 2B equal to 2B, ठीक है न, तुम बोलेंगे, 2B equal to 2B, cancel, 1 equal to 1, 1 equal to 1, तो B तो हई नहीं वहां पर, AB is half, and therefore उसने पुछा, A plus B की value, A कितना है, 0, और B कितना half, and that is half, तो half answer जो है, answer B is correct, तो यह इस टाइप से इसको आपको समझ में आ गया, property के थूँ, हम और भी अच्छा question लेने वाले ending में, ठीक है, 3 by 3 के question लेंगे, eigen values और eigen vector पर, okay,